नमस्कार, स्वागत है आपका uae khabar पर। चलिए शुरू करते हैं आज की ताज़ा बुलेटिन। सबसे पहले हम आज की हाइलाइट्स को जानेंगे, फिर खबरों को डिटेल में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक अरब टाइम्स ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए। बता दें, अरब टाइम्स ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको जाना है प्ले स्टोर पर, सर्च करना है अरब टाइम्स ऐप और वहां पर आपको ऐप दिख जाएगा। आप उसे डाउनलोड कर सकते हो बिना किसी झंझट के। So download now. चलिए पहले हाइलाइट्स बताते हैं, फिर खबरों को डिटेल में बताएंगे। दुबई में दो प्राइवेट कंपनियों को ईवी चार्जिंग स्टेशन संचालन के लिए मिला licence. एक सौ बानवे यात्री से भरे विमान की रियाद मुंबई फ्लाइट की मस्कट की इमरजेंसी Landing. शारजाह की फ्लाइट दो घंटे हुई लेट, एयरपोर्ट पर मचा हंगामा। यूएई ने जारी की है चेतावनी, बाद में पड़ेगा पछताना। सऊदी अरब में कमाते हैं लाखों भारतीय, डाटा जारी। शारजाह का लोकप्रिय मेलिहा दूध अब दुबई में भी उपलब्ध। और आखिर में जानेंगे क्या है आज के रियाल रेट्स, क्या है आज के गोल्ड रेट्स और क्या है आज के दिरहम रेट्स। तो चलिए शुरू करते हैं। दुबई में दो प्राइवेट कंपनियों को ईवी चार्जिंग स्टेशन संचालन के लिए licence मिला है। बता दें कि Dubai electric and water authority ने बुधवार को G I T E X global 2024 के दौरान घोषणा की कि टेस्ला और यूएईवी को दुबई में इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशनों के लिए पहले दो independent charge point operator licence जारी किए गए हैं। देवा के प्रबंध निदेशक और सीईओ सईद मोहम्मद अल टायर ने कहा कि ईवी चार्जिंग स्टेशनों को संचालित करने के लिए licence प्रदान करना दुबई में अधिक ईवी चार्जिंग स्टेशनों की बढ़ती मांग को दर्शाता है। चूंकि देश में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की मांग बढ़ रही है, जिसके चलते देश भर में कई चार्जिंग स्टेशन भी लगाए जा रहे हैं ताकि लोगों को किसी प्रकार की कोई परेशानी न झेलनी पड़े। एक सौ बानवे यात्रियों से भरा था विमान। रियाद मुंबई फ्लाइट की मस्कट में कराई गई इमरजेंसी Landing. देखिए, रियाद से मुंबई जाने वाली इंडिगो की फ्लाइट को एक सुरक्षा घटना के बाद मस्कट इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इमरजेंसी Landing करानी पड़ी। इस विमान में एक सौ बानवे यात्री सवार थे। ओमान के नागरिक उड्डयन प्राधिकरण ने एक बयान के अनुसार कहा कि एक विदेशी एयरलाइन द्वारा संचालित रियाद से मुंबई की फ्लाइट को ओमान हवाई क्षेत्र में उड़ान भरते समय एक सुरक्षा घटना के बाद मस्कट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर इमरजेंसी Landing करनी पड़ी। देखिए, भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन ने एक बयान में कहा है कि इंडिगो की रियाद मुंबई उड़ान को बुधवार सुबह सुरक्षा अलर्ट के बाद मस्कट की ओर मोड़ दिया गया और वह सुरक्षित रूप से उतर गई। एयरलाइन के बयान में कहा गया कि रियाद से मुंबई के लिए उड़ान भरने वाली उड़ान सिक्स ई सेवन फोर को सुरक्षा संबंधी अलर्ट के कारण मस्कट की ओर रिडायरेक्ट किया गया था। विमान को अलग कर दिया गया है और सभी यात्रियों को सुरक्षित उतारने के बाद सभी आवश्यक उपाय भी किए गए हैं।
संबंधित आपातकालीन टीमों और संबंधित अधिकारियों ने घटना पर तुरंत प्रतिक्रिया भी दी और सभी आवश्यक उपाय किए। सभी यात्री सुरक्षित हैं। प्राधिकरण ने विमान में सवार सभी यात्रियों और क्रू की सुरक्षा की भी पुष्टि की और आश्वासन दिया है कि विमान पर कोई खतरा नहीं है। प्राधिकरण ने कहा है कि प्रतिक्रिया टीमों और रणनीतिक साझेदारियों ने पूरी प्रक्रिया के दौरान उच्चतम सुरक्षा और सुरक्षा मानकों को सुनिश्चित करते हुए स्थिति को संभाला है। शारजाह की फ्लाइट दो घंटे हुई लेट, एयरपोर्ट पर मचा हंगामा। शारजाह से आने और जाने वाली एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट एयरपोर्ट पर दो घंटे लेट पहुंची, जिससे यात्रियों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। यह flight I X two fifty six two fifty five आमतौर पर रात साढ़े दस बजे से शारजाह से इंदौर आती है और रात बारह बज के दस मिनट पर वापस शारजाह के लिए रवाना होती है। फ्लाइट से यात्रा करने वाले यात्री रात नौ बजे से एयरपोर्ट पर पहुंचना शुरू कर चुके थे, लेकिन विमान रात बारह बीस में पहुंचा और डेढ़ बजे वापस रवाना हुआ, जिसके चलते इंदौर के देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर यात्रियों ने हंगामा मचाना शुरू कर दिया। दरअसल फ्लाइट में तकनीकी खराबी आ गई थी, जिसके चलते फ्लाइट देरी से इंदौर पहुंची। अधिकारियों के मुताबिक यह फ्लाइट पहले मुंबई से शारजाह पहुंची और वहां से इंदौर के लिए रवाना हुई और मुंबई एयरपोर्ट पर फ्लाइट में तकनीकी खराबी आ गई, जिसके चलते इसमें करीब दो घंटे की देरी हुई, जिसके चलते इंदौर से शारजाह की भी फ्लाइट देरी से पहुंची। शारजाह जाने वाली फ्लाइट के अलावा देश भर में कई फ्लाइट्स को देरी का सामना करना पड़ रहा था। बता दें कि पिछले कुछ दिनों से फ्लाइट को सिक्योरिटी अलर्ट मिल रही है, जिसके चलते यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। यूएई ने जारी की चेतावनी, पछताना पड़ेगा बाद में। देखिए, यूएई में एमनेस्टी अवधि समाप्त होने में सिर्फ दो हफ्ते बचे हैं, आई थिंक उससे भी कम समय बचा है। संघीय पहचान, नागरिकता, सीमा शुल्क और बंदरगाह सुरक्षा प्राधिकरण यानी कि आईसीपी ने निवास नियमों का उल्लंघन करने वालों को चेतावनी दी है कि वे जुर्माना भरने के लिए तैयार रहें। यदि वे डेडलाइन समाप्त होने से पहले अपनी स्टेटस में सुधार नहीं करवाते हैं तो कानूनी कार्रवाई का सामना उन्हें करना पड़ेगा। यूएई में निवास कानून का उल्लंघन करने वालों की स्थिति को रेगुलर करने और उन्हें जुर्माने और प्रशासनिक दंड से छूट दिलाने की छूट अवधि जो थी वो इकतीस अक्टूबर को खत्म हो जाएगी। आईसीपी ने वापस से दोहराया है कि छूट अवधि का कोई एक्सटेंशन नहीं होगा, यानी कि ये इकतीस अक्टूबर को खत्म होगी ही और एमनेस्टी डेडलाइन के भीतर अपनी स्थिति को रेगुलर नहीं करवाने वालों के खिलाफ कानून निर्धारित जुर्माने और शुल्क के साथ फिर से लागू किए जाएंगे और कार्रवाई की जाएगी। इसमें कहा गया है कि एक नवंबर से आवासीय क्षेत्रों, कंपनियों और औद्योगिक क्षेत्रों में उल्लंघनकर्ताओं को टारगेट करने के लिए संबंधित अधिकारियों के सहयोग से निरीक्षण अभियान तेज किए जाएंगे।
सऊदी अरब में कमाते हैं लाखों भारतीय, जारी हुआ है डेटा। सऊदी अरब में 20.6 मिलियन भारत के लोग रहते हैं जो मुख्तलिफ सेक्टर में जॉब करते हैं और अपना महत्वपूर्ण योगदान देते हैं, जिसकी तारीफ सऊदी के मीडिया उप मंत्री खालिद बिन अब्दुल्ला कार अल गामदी ने की है। दरअसल सऊदी अरब ने अपने विजन 2030 के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए क्वालिटी ऑफ लाइफ कार्यक्रम का आयोजन किया है। ये आयोजन 13 अक्टूबर को रियाद सीजन में शुरू हुआ। इस दौरान मीडिया उपमंत्री ने तारीफों के पुल बांधे हैं। रियाद सीजन में होने वाले कार्यक्रम और गतिविधि 45 दिनों तक चलने वाली है, जिसमें Bharat, Philippines, Indonesia, Pakistan, Yemen, Sudan, Jordan, Lebanon, Syria, Bangladesh और मिस्र सहित 11 देशों की कल्चर का प्रतिनिधित्व किया जा रहा है। गतिविधियों में म्यूजिक इवेंट, कल्चरल प्रोग्राम, मनोरंजन और पारिवारिक प्रोग्राम, पारंपरिक भोजन और मुख्तलिफ हस्तशिल्प प्रदर्शनियां शामिल हैं। सऊदी अरब में मौजूदा वक्त में 20.6 मिलियन भारतीय रह रहे हैं। सऊदी समाज में भारतीयों के योगदान पर जोर डालते हुए उपमंत्री ने कहा कि भारत के साथ संबंध महत्वपूर्ण है। शारजाह का लोकप्रिय मेलिया दूध अब दुबई में भी उपलब्ध। शारजाह का बहुत ही फेमस मेलिया दूध अब दुबई में भी लॉन्च हो गया है और यूनियन कॉप स्टोर्स पर ये उपलब्ध होगा। कंपनी के अधिकारियों ने बुधवार को एक कार्यक्रम में इसकी जानकारी दी है। कंपनी ने उच्च मांग और उत्पाद की बढ़ती लोकप्रियता के कारण जीसीसी में विस्तार योजनाओं की भी घोषणा की है। मेलिहा डेयरी के दूध में 4% से अधिक फैट और 3.5% प्रोटीन होता है, बिना किसी एडिटिव्स के, और इसमें ए टू ए टू प्रोटीन भी होता है प्रचुर मात्रा में। अगस्त में लॉन्च होने के बाद से दूध की लोकप्रियता काफ़ी बढ़ी है। मिनटों में 17,000 से अधिक इकाइयां बिक चुकी हैं। अब ग्राहक लोकप्रिय दूध के साथ व्यंजनों को साझा करने के लिए टिकटॉक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आ गए हैं। कंपनी का लक्ष्य 2025 से अपने उत्पादों की रेंज को बढ़ाता है, जिसमें दही, फ्लेवर चाइल्ड मिल्क, लंबे समय तक चलने वाला दूध आदि लॉन्च करने की योजना है। चलिए आखिर में बताते हैं कि क्या है आज के गोल्ड रेट्स, क्या है आज के रियाल रेट्स और क्या है आज के दिरहम रेट्स। शुरू करेंगे रियाल रेट से। बता दें आज एक सऊदी रियाल में बाईस दशमलव तीन आठ रुपया है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव तीन नौ रुपया था। वहीं एक सऊदी रियाल में आज पैंतीस दशमलव आठ आठ नेपाली रुपीस है, जो कि पिछले दिन पैंतीस दशमलव आठ आठ नेपाली रुपीस थे। वहीं एक सऊदी रियाल में आज इकतीस दशमलव आठ नौ बांग्लादेशी टका है, जो कि पिछले दिन इकतीस दशमलव आठ सात बांग्लादेशी टका था। वहीं एक सऊदी रियाल में आज तिहत्तर दशमलव नौ चार पाकिस्तानी करेंसी है, जो कि पिछले दिन तिहत्तर दशमलव नौ सात पाकिस्तानी करेंसी थी। वहीं एक सऊदी रियाल में आज बाईस दशमलव चार दो भूटानी करेंसी है, जो कि पिछले हफ्ते बाईस दशमलव चार दो भूटानी करेंसी थी।
क्या है गोल्ड रेट? तो बता दें, दुबई में आज 18 कैरेट सोने का दाम है दो सौ तैंतालीस दिरहम प्रति ग्राम, जो कि पिछले दिन बिल्कुल ही सेम यानी दो सौ तैंतालीस दिरहम प्रति ग्राम था। यानी कि आज के गोल्ड के रेट की 18 कैरेट की भारतीय मुद्रा में बात करें तो ये पाँच हज़ार पाँच सौ इकसठ की होगी। वहीं बाईस कैरेट गोल्ड का दाम दो सौ संतानवे दिरहम प्रति ग्राम है, जो कि भारतीय मुद्रा में छः हज़ार सात सौ संतानवे के होते हैं, जो कि पिछले दिन दो सौ संतानवे दिरहम प्रति ग्राम था। वहीं दुबई में 24 कैरेट सोने का दाम तीन सौ बीस दशमलव सात पाँच दिरहम है, जो कि पिछले दिन तीन सौ बीस दशमलव सात पाँच दिरहम थी। वहीं आज के 24 कैरेट सोने के दाम के भारतीय मुद्रा की बात करें तो यह सात हज़ार तीन सौ चालीस की है। क्या है आज के दिरहम रेट्स? तो बता दें, आज एक यूएई दिरहम में बाईस दशमलव आठ आठ रुपया है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव आठ नौ रुपया था। वहीं एक यूएई दिरहम में आज छत्तीस दशमलव छः नौ नेपाली रुपीज़ है, जो कि पिछले दिन छत्तीस दशमलव छः छः नेपाली रुपीज़ थे। वहीं एक यूएई दिरहम में आज बत्तीस दशमलव छः एक बांग्लादेशी टका है, जो कि पिछले दिन बत्तीस दशमलव पाँच आठ बांग्लादेशी टका था। वहीं एक यूएई दिरहम में आज पचहत्तर दशमलव पाँच नौ पाकिस्तानी करेंसी है, जो कि पिछले दिन पचहत्तर दशमलव छः एक पाकिस्तानी करेंसी थी। वहीं एक यूएई दिरहम में बाईस दशमलव नौ तीन भूटानी करेंसी है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव नौ एक भूटानी करेंसी थी। तो ये थी आज की ताज़ा बुलेटिन। ऐसे ही ताज़ा अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर।